नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय माता लक्ष्मी। सबसे पहले मैं अपने सभी दर्शकों का इस चैनल पर स्वागत करते हैं। हमारी इस भारत भूमि में अनेक प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, लेकिन इस पेड़ पौधों का महत्व सभी लोगों को पता नहीं होता। और प्राचीन काल में जो ऋषि महात्मा होते थे वे लोग इसका महत्व, जो इसका उपयोग भली भांति जानते थे, लेकिन आजकल आने वाले समय में दिन पर दिन जो है इसकी जानकारी कम होती जा रही है और यह पेड़ पौधों की जानकारी बिल्कुल ही विलुप्त होती जा रही है। लेकिन अपने इस चैनल के माध्यम से इस पेड़ पौधों के बारे में बहुत ही खास जानकारी मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराता हूँ। वैसे आज मैं जिस पेड़ पौधे के बारे में बात करने वाला हूँ, यह इस पेड़ पौधे के बारे में अगर बात किया जाए तो यह पौधा तांत्रिक व आयुर्वेदिक गुणों का खान माना जाता है। घास फूस के श्रेणी में माने जाने वाला यह बहुत ही सहज, सिंपल और सरल पौधा होता है। हर जगह बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इस पौधे का तांत्रिक व आयुर्वेदिक गुण बहुत ही जबरदस्त होते हैं। यह पौधा जो गुणों का खान माना जाता है, इसे जो देवी का पद मिला है जिसका नाम है सहदेवी, लास्ट में देवी, इसे देवी का स्थान मिला है। वैसे तो यह पौधा लगभग हर जगह पाया जा सकता है, किंतु ये जो बालू वाली मिट्टी के क्षेत्र में जहाँ पर रेगिस्तान होता है, जहाँ पर बालू वाली मिट्टी होती है, उस जगह पर यह अधिकांश पाया जाता है। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं आखिर यह पौधा किस तरीके से हमारे जीवन में किन किन तरीके से जो है भरपूर अच्छी तरीके से फायदेमंद दिलाता है। सबसे पहला नंबर की अगर बात किया जाए, अतिसार, जिसको पेचिश की समस्या रहती है, वे लोग अतिग्रस्त रहते हैं, तो उसमें मुश्किल से पंद्रह मिनट में बस यदि आप इसका उपयोग कर लेते हैं तो बस पेट संबंधी जो पेचिश है, जो अतिसार की समस्या है, वह बिल्कुल ही खत्म हो जाती है। कैसे इस्तेमाल करना है? जो भी लोग अतिसार रोग से ग्रस्त हैं उन्हें सहदेवी का जो पौधा होता है उसके जड़ को लाना है, ठीक है। उसके जड़ को ला करके सात टुकड़ों में, छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके एक लाल धागा, जो मोली धागा होता है आप उसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक लाल मोली धागे के में बांध करके उसमें इतना लंबा थोड़ा सा मोटा बांधना है और बस इसको कमर में बांध लेना है। बांधने के बाद मैक्सिमम पंद्रह मिनट में ही आपको इसका रिस्पांस तुरंत मिलना शुरू हो जाता है। बहुत ही जबरदस्त कारगर उपाय है। दूसरा जो नंबर का जो इस सहदेवी का पौधा है, यह जो है तांत्रिक उपाय में भी अच्छा खासा रोल निभाता है, मतलब धन वृद्धि के लिए बहुत जबरदस्त कारक सिद्ध होता है। सहदेवी के जड़ को आप जो माता लक्ष्मी के चित्रकला के सामने आप इसे अभिमंत्रित करके सिद्ध करके बस इसका उपाय करना। सिद्ध कैसे करना है, आप इसके जड़ को लाना है, लाल कपड़े में, लाल वस्त्र में, एक फ्रेश नया कपड़ा लाल वस्त्र में रख करके वहां पर जो माता लक्ष्मी के बीज मंत्रों को आप कम से कम एक माला, दो माला दस माला, ग्यारह माला, मतलब खा, खास करके जितना ही आप बेहतर करेंगे, जितना ही ज़्यादा करेंगे, उतना ही अच्छा खासा रिस्पांस होता है। यदि आप ग्यारह माला कर देते हैं तो माता लक्ष्मी की जो है अति कृपा के पात्र बन जाते हैं, वह जो है सिद्ध जो हो जाता है। फिर उसके बाद से उस जड़ को लाल कपड़े में लपेट करके सिद्ध करने के बाद जहां पर भी आपकी तिजोरी होती है, जहां पर व्यापार का गल्ला होता है, उस जगह पर ले जा करके रख देना है। और जो धन होता है धीरे धीरे जो वृद्धि होने लगती है, आपका जो तिजोरी रहता है कभी खाली नहीं होती। यह सदैवी का पौधा आप इसको हल्के में मत लीजिए। दूसरा नंबर का जो उपाय है, आपके घर परिवार में बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जिनका किसी कार्य करने में मन नहीं लगता होगा। आपको वो कार्य करना जरूरी है, मजबूरी है, उसके बावजूद भी आप उस कार्य को करने में मन नहीं लगता। तो किसी भी व्यक्ति के साथ ये हादसा जो है शिकायतें हो सकती है। आपके घर परिवार में जैसे बच्चे होते हैं, पढ़ने में मन नहीं लगता है, लेकिन पढ़ना उसको जरूरी होता है। तो इसका उपाय जो है ये सहदेवी का पौधा कर सकता है। क्या करना है, सहदेवी का जड़ आपको लाना है, ठीक है। सहदेवी के जड़ को पुष्प नक्षत्र में, ध्यान से सुनिएगा, सहदेवी के जड़ को पुष्प नक्षत्र में अभिमंत्रित करके माता लक्ष्मी के ही मंत्रों से या किसी भी मंत्र से आप जो है कम से कम 108 बार जो है इसका जो जप करके अपने घर के पूजा मंदिर में ले जा करके इसको अभिमंत्रित करके जिस भी जातक को, जिस भी व्यक्ति का पढ़ने में मन नहीं लगता है, उस कार्य को करने में मन नहीं लगता, उसको पर्स में रख दिया, हमेशा उसको पास में रखने से जिस कार्य में मन नहीं लगता था उस कार्य में आपको मन लगना शुरू हो जाता है, ठीक है। अब रही बात, कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं कि जिनको कंठ रोग होता है, बोलने में शिकायतें हो सकती है, कंठमाला रोग हुए रहते हैं, तो वे बच्चे जो इसका उपाय कर सकते हैं, ठीक है। जिन बच्चों को बोलने में हकलाहट होता हो, बोलने में परेशानी होता हो, वैसी स्थिति में वे बच्चे क्या कर सकते हैं कि इस सहदेवी को जड़ को ला करके, ठीक है, सहदेवी के जड़ को ला करके माता लक्ष्मी के, माता सरस्वती के, भगवान विष्णु के, जो भी आपके इष्ट देव होते हैं उनके मंत्रों से आपको इसको अभिमंत्रित कर देना है, ठीक है। अभिमंत्रित करने के बाद आपको इसे लाल धागा में ही यदि आप इसको बांध करके गले में धारण करा देते हैं, चाहे बच्चे होते हैं चाहे बड़े हो, खास तरीके से बच्चों को कंठ रोग होते हैं, तो उस प्रकार की समस्याएं जो है बिल्कुल ही खत्म हो जाता है, क्योंकि देवियों का जो आशीर्वाद इस पौधे में छुपा है उस वजह से आपका जो है कंठ रोग बिल्कुल ही समाप्त हो जाते हैं, ठीक है। अगला नंबर का जो सहदेवी के पौधे का जो उपाय है, आप गांव समाज में रहते होंगे और आपका समाज में कोई भी मान सम्मान नहीं है और आप जो अपना मान सम्मान उच्च प्राण प्रतिष्ठा जो चाहना पाना चाहते हैं कि आपका हर जगह जो है सम्मान हो, ऐसी स्थिति में आप जो सबसे पहला नंबर की बात है कि आप अपना कर्म करिए, ठीक है। कर्म करने के साथ साथ आप इस छोटे से उपाय को भी कर लीजिएगा, आपका मान सम्मान अवश्य ही बढ़ेगा। ओके, क्या करना है, सहदेवी का जो जड़ होता है, सहदेवी के जड़ को ला करके उसको पीस करके उसमें थोड़ा सा आप हल्दी भी मिला दें, रोरी चंदन भी मिला दें, ठीक है। पीस करके रोरी चंदन मिला करके नित्य सुबह जो है जब आप पूजा पाठ करते हैं, पूजा पाठ करने के दौरान आप जो इसका अपने मस्तिष्क पर तिलक लगाएं और मस्तिष्क पर तिलक लगा करके आप कहीं पर भी जाते हैं तो जो भी आपके आगे जो है दिखता है वह उसके नज़र में आप एक सज्जन व्यक्ति दिखते हैं और ऑटोमेटिक धीरे धीरे आप जो सम्मान के पात्र हो जाते हैं, क्योंकि दैवी शक्तियां आपके साथ में रहती हैं। ओके, अगला नंबर का जो उपाय है यह आपके घर के वास्तु दोष को भी बिल्कुल ही खत्म कर सकता है, क्योंकि घर में जब वास्तु दोष रहता है घर की स्थिति खराब हो जाती है, कुछ भी उपाय करते अच्छा होता नहीं, काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, हर तरीके से परेशानी ही परेशानी होनी शुरू हो जाती है। तो वास्तु दोष को दूर करना बहुत ही जरूरी होता है। तो यह सहदेवी का जो पौधा है आपके घर के, हमारे घर के वास्तु दोष को भी बिल्कुल ही जड़ से खत्म कर सकता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपका घर जो होता है घर के पूर्व या उत्तर दिशा में, क्योंकि पूर्व दिशा भी देवी देवताओं का ही दिशा होता है, पूजा पाठ हमेशा जो पूर्व दिशा की तरफ होना चाहिए, उत्तर दिशा भी हमारे देवी देवताओं का ही दिशा होता है। तो आपको घर के पूर्व दिशा में या उत्तर दिशा में आपको नर्सरी से एक सहदेवी का पौधा लाना है। ठीक है, कहीं पर आपको मिल जाता बड़ी आसानी से तो अच्छी बात है। नर्सरी से एक पौधा ला करके लाल गमले में, ठीक है, लाल रंग के गमले में आप उस सहदेवी के पौधे को लगा देना। यदि आप सहदेवी के पौधा को अपने घर के पूर्व या उत्तर दिशा में लगाते हैं और नियमित ऐसे जगह पर रखना है कि रोज उसको धूप जी भी मिलती रहे, सनलाइट प्रकाश मिलती रहे, और उसका जो पूजा भी करना है वहाँ पर थोड़े से जल भी चढ़ाना है, दीपक भी जलाना है। यदि रोज आप उसका इज्जत सम्मान करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि सहदेवी का जो पौधा होता है उसके जड़ में जो है माता लक्ष्मी का वास होता है। इस वजह से अगर रोज इसके इज्जत करेंगे, सम्मान करेंगे, धूप दीप जो है दे करके पूजा करेंगे, तो इस काम को करने से क्या होता है कि आपके घर के वास्तु दोष बिल्कुल ही खत्म हो जाते हैं। ठीक है, सभी देवताओं का आशीर्वाद आपके साथ में रहता है और सारे के सारे जब वास्तु दोष का समन हो जाता है तो समन होकर के आपके घर में सुख समृद्धि और खुशहाली आ जाती है। ठीक है, इस तरीके सहदेवी का पत्ता जो है, सहदेवी का पत्ता, सहदेवी का जड़ जो कई तरीके से जो फायदेमंद होते हैं। कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं कि सहदेवी के जड़ से जो संतान प्राप्ति के लिए भी उपाय कर सकते हैं, लेकिन मैं उन सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करने वाला हूं क्योंकि मेरे को इसके बारे में कंफर्म, लेकिन मेरे को जितना जो कंफर्म जानकारी मिली है मैं उस प्रकार के ज्ञान को आप तक जो पहुंचाने का काम करता हूं। और यह जो जानकारी है जहां तक कि बहुत ही प्योर है, शुद्ध है, और आंख बंद करके इस पर भरोसा कर सकते हैं।
हाँ, थोड़ी सी आलस आती है तो उसकी बात अलग है, आलस करेंगे तो बिल्कुल नहीं, लेकिन अगर जिसने भी इस उपाय को किया उसके साथ हमेशा यह कारगर उपाय होते ही होते हैं। जिसका जैसी श्रद्धा रहती है उसके साथ वैसी जो है ये काम करता है। अगर आपके पास श्रद्धा नहीं है, ज़बरदस्ती काम करते हैं, इन उपायों को करते हैं तो इसमें कोई गारंटी नहीं है। बस यह इस बात पर डिपेंड करता है कि आपके पास कितना विश्वास है, कितना श्रद्धा भाव रखते हैं, बस वैसा ही काम करेगा।